नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, मैं आपको पढ़ा रहा हूं rrb alp के प्रीवियस ईयर सेट, जो कि 9/8/2018 का शिफ्ट नंबर 2। पीडीएफ के लिए Telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने, नीचे दी गई भिन्नों में से किसमें 5/8 जोड़ने पर एक बन जाता है? कुछ नहीं करना दोस्तों, एक में ही 5/8 को घटा दोगे तो 3/8 आ जाएगा। लेकिन देखा तो कोई ऑप्शंस नहीं है, इसका मतलब कुछ ना कुछ खेला है। तो ऑप्शंस नंबर सी में आप देखोगे कि 2 का नीचे गुणा 2 का ऊपर, यानी 6/16 आपके सामने हो गया। यही इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 एक प्यारा क्वेश्चन है, कहता है किसी धनराशि को 4 वर्ष के लिए 7.5% वार्षिक दर पे साधारण ब्याज पे निवेश किया गया था। यदि निवेश 5 वर्ष के लिए किया होता तो 375 रुपए अधिक मिलते। प्यारे दोस्तों, पहले जो अपना खेला था वो 4 वर्ष के लिए था, बाद में खेला 5 वर्ष के लिए, तो एक साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.5%, 4-5 का भी अंतर 7.5, मतलब 4-5 का अंतर 1, तो एक साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.5% और यही 7.5% की वैल्यू 375 हो जाएगी। अब हर चीज अपने आप में 100% होता है, यानी प्रिंसिपल चाहिए। जैसा कि आप जानते हो कि 7.5 में अगर मैं 50 का गुणा कर दूं, भाई 10 का करोगे तो 75, 5 का करोगे 375, तो 50 का यहां गुणा करोगे तो 5000 इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर प्यारे दोस्तों 5000 5000 आएगा। क्वेश्चन नंबर 3, एक बगीचे में आम और नीम के 361 पौधे लगाए जाते हैं। आम और नीम के पौधों का अनुपात 8:11 है, तो बगीचे में नीम के कितने पौधे होंगे? देशवासियों, नीम जो कि 11 का मल्टीपल है, ऑप्शंस में देखो तो 11 का मल्टीपल मुझे ये नजर आ रहा है, बाकी कोई नहीं आ रहा, यानी 209 नजर आ रहा है। 171 होता नहीं, 152 और 57। रूल आप जानते होंगे, YOUTH 2024 पढ़ डाली होगी, हाँ, डिविजिबिलिटी रूल वगैरह सब सिखाया हुआ है। अब जब आपको 8:1 यहां पर रेशियो है, अगर जनरल करना है तो इसका योग हो गया 19 और यही बराबर 361 के, तो एक बराबर किसके? एक बराबर 19 के, क्योंकि 19 का स्क्वायर ही 361 होता है। तो इस 11 में 19 का गुणा कर दोगे तो 209 आ जाएगा। यानी क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर प्यारे दोस्तों 209 होगा, 209।
प्यारा क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पेशेंस रखना तो जल्दी सॉल्व होगा, ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस रखना। मैं ऐसा करता हूं, इसके ऑप्शंस इधर रख देता हूं, थोड़ा सा अच्छा दिखे क्वेश्चन। ऑप्शन इधर ले आया, अब अच्छा दिख रहा होगा आपको, ठीक है, कर देंगे, इतनी जगह में हो जाएगा। कहता है दो पाइप एक साथ काम करते हुए क्रमशः किसी टंकी को तीन घंटे चार घंटे में भर सकते हैं, यानी A can fill a tank in three hours, B can fill the tank in four hours. बोलो हाँ, लेकिन जबकि एक तीसरा पाइप टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है, यानी तीसरा यानी सी वाला पाइप टंकी को आठ घंटे में क्या कर रहा है दया, खाली कर रहा है। तो पहले अपनी फॉर्मेलिटी पूरी की पूरी अदा कर लेते हैं। इसका एलसीएम आएगा चौबीस, तीन से भाग दोगे क्षमता आठ, चार से भाग दोगे तीन और आठ से भाग दोगे तो माइनस का तीन आ जाएगा। अब क्वेश्चन को पढ़ो प्यार से। कहता है जब टंकी एक बटा बारह भरी हुई है तो सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, टंकी को पूरी तरह से भरने में कितना समय लगेगा। अब दोस्त यही पेशेंस रखना है, यही पेशेंस रखना है। यहां बोल रहा है कि टंकी एक बटा बारह भरी है, तो देखो टंकी जो है पूरा फिल होता है उसे एक बोलते हैं, इसका एक बटा बारह अगर भरा है, अब हमें भरना कितना है ग्यारह बटा बारह, यानी चौबीस काम नहीं कराना है, अब हमें चौबीस का ग्यारह बटा बारह काम कराना है, क्योंकि ऑलरेडी हमारी टंकी में एक बटा बारह पानी भरा हुआ है। सभी बोलो हाँ, और बस इतने के कारण ये एक स्टार क्वेश्चन हो गया। समझे मेरे दोस्त? तो सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए, टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? आठ तीन ग्यारह लड्डू बन रहे हैं, सॉरी यहां मिस्टेक है दया, यहां मिस्टेक है। तीन से भाग दोगे ये आठ आएगा, चार से भाग दोगे छह आएगा, आठ से भाग दोगे तीन आएगा। आठ छह चौदह लड्डू बन रहे हैं और तीन लड्डू टूट रहे हैं। चौदह बने तीन टूटे, चौदह बने तीन टूटे, तो बन कितने रहे ग्यारह लड्डू, और बनाने इतने लड्डू हैं। इसमें ग्यारह से भाग दे दो, ग्यारह से ग्यारह गया, बारह से ये दो बार में जाएगा, बोलो हाँ। तो दो घंटा is the right answer of this one. बहुत आराम से सिंपल वे में आपको समझा दिया गया। एक बार फिर से समझो, ए।
किसी काम को तीन घंटे में, बी चार घंटे में, सी आठ घंटे में बिगाड़ देता है। एलसीएम लोगे तो चौबीस आया, तीन से भाग आठ, चार से भाग छह, आठ से भाग तीन आया। पहले बोलो हाँ। अब हमसे कहता है कि टंकी का एक बटा बारह भरा है, तो अब हमें काम चौबीस नहीं कराना, एक बटा बारह हो चुका है तो अब हमें ग्यारह बटा बारह इसका कराना है। अब कह रहा है तीनों पाइपों को खोल दिया, क्षमता ग्यारह आई क्योंकि चौबीस चौदह लड्डू बने, तीन टूटे, ग्यारह से भाग, then you will get the right answer of this one, two hours. बोलो हाँ। यहां कहता है x माइनस पांच द्वारा पूर्णतः विभाज्य है तो a का मान। मेरे दोस्त अगर इससे ये इक्वेशन डिविजिबल है तो x बराबर पांच ही रखना होगा। क्यों? X माइनस पांच इसका एक फैक्टर होगा यानी डिवाइजर होगा, और जब x माइनस पांच बराबर जीरो तो x बराबर पांच इसको रखेंगे, जीरो के बराबर कर देंगे। उसके पश्चात हमें a का मान मालूम चल जाएगा। पांच का स्क्वायर पच्चीस से आए पचहत्तर ऐसे, और प्लस का पांच ए ऐसे प्लस चार ऐसे बराबर जीरो के। दोस्तों देखा जाए पांच ए ऐसे बराबर माइनस का सेवेंटी नाइन हो जाएगा, और फिर पांच से भाग दे दोगे माइनस का फिफ्टीन पॉइंट एट हो जाएगा, यानी इसका जो आंसर आएगा माइनस पंद्रह दशमलव आठ आ जाएगा। क्लियर है? चलिए सीखेगा इंडिया अपने साथ। छठा नंबर क्वेश्चन कहता है सॉल्व कर दो। मेरे दोस्त माइनस के छियानवे में माइनस के बत्तीस से भाग दिया तो तीन ही आएगा, और ये हो गया आप माइनस का अड़तालीस और माइनस माइनस प्लस यानी अड़तालीस बटा चार, मुद्दा खत्म, बारह आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से समझो, माइनस के छियानवे माइनस बत्तीस तो तीन ही बार में जाएगा, बाहर माइनस लगा है तो माइनस तीन माइनस पैंतालीस और डिवाइड, और यहां बाहर भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस अड़तालीस बटा चार, सीधे बारह आंसर आएगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, इसको पढ़ना चाहिए और समझना चाहिए। इसको ऐसे करके बता रहा हूं, यानी एक स्टार समझो लग गया। किसी कंप्यूटर गेम में एक बिल्डर दस घंटे में दीवार बना सकता है, जबकि एक विध्वंसक चौदह घंटे में पूरी तरह इस दीवार को ध्वस्त कर सकता है। बिल्डर बना रहा है, वो ध्वस्त कर रहा है, यानी ए दस घंटे में बनाता है और बी क्या कह रहा है, भैया हम तो बर्बाद कर देंगे तुमको चौदह घंटे में। सीधी सी बात है। अब आगे कहानी कहता है जमीनी स्तर पे दोनों बिल्डर और विध्वंसक एक साथ काम करने लग गए, लेकिन सात घंटे बाद विध्वंसक बाहर निकल जाता है। समझ गए ना?
मैं कोई काम 10 घंटे में आप 14 घंटे में बिगाड़ देते हो, तो इसका एलसीएम ले लो, 70 ही ले लेते हैं। मेरी क्षमता 7 काम करने की, लेकिन आपकी क्षमता 5 है काम बिगाड़ने की। यानी मैं 7 लड्डू बनाता हूं, आप 5 तोड़ देते हो, 7 बनाया 5 तोड़ा, 7 बनाया 5 तोड़ा, 7 घंटे काम किया तो 1 घंटे में तो 2 ही लड्डू बना पाएंगे, तो 7 घंटे में दया 14 लड्डू बना लिए। 14 लड्डू भाई 1 घंटे में 2 ही बन पाएंगे, तो 7 घंटे में 14 बने। उसके बाद कह रहा है कि भैया विध्वंसक, कहता भैया आप तुमसे नहीं जीत पाएंगे, हम जा रहे तुमको छोड़कर, तो अब हम काम करेंगे। 14 इसमें कम कर दो तो मोदी जी 56 आ जाएंगे, और 7 से भाग दोगे तो 8 सते छप्पन, 8 सते छप्पन, 8 ये 7 ये। और आगे की कहानी कहता दीवार का निर्माण करने के लिए कुल कितना समय लगा, 8 7, समझ गए ना, 15 घंटे लगेगा। यानी क्वेश्चन नंबर 7 का जो आंसर है 15 घंटे है, 15 घंटे। क्लियर ना? सीखो मगर प्यार से। क्वेश्चन नंबर 8, एक मासूम सा क्वेश्चन। एक वृत्त पर एक दूसरे पर 75 डिग्री के कोण पर झुकी हुई है, एक वृत्त पर एक दूसरे पर 75 डिग्री पर झुकी हुई है, स्पर्श रेखाओं की जोड़ी खींची जाती है, यानी समझ गए ना, देखना दया, दया ये ऐसे बनता है डायग्राम, मोटा मोटा। देखो मैंने बहुत ज्योमेट्री पढ़ाई है, अगर ज्योमेट्री में कष्ट है बेसिक तो नवीन अंगणित यूट्यूब में निःशुल्क डाल रखा है, उसको देखो सीखो। एक वृत्त पर एक दूसरे पर 75 डिग्री का कोण पर झुकी हुई है, तो ये 75 डिग्री पर झुकी हुई है। स्पर्श रेखाओं की एक जोड़ी खींची गई, ठीक है। अब नामकरण कुछ भी कर दो, पी ए बी, क्योंकि नाम तो कुछ बोला ही नहीं। फिर यहां कहता है कि स्पर्श रेखाओं को वृत्त की उन दो त्रिज्याओं के अंतरिम बिंदु पर खींचा जाए जिनके बीच का कोण क्या होगा। अब भाई इसके सेंटर से ही तो दया ये दोनों पढ़ेंगे तो ये दोनों 90 90, हमसे इसकी बात कर रहा है। और हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का सम 360 होता है, 90 90 180 गया, ये 75 तो ये 105 हो जाएगा, क्योंकि 105 75 180 और 90 90, यानी मेरे दोस्त इसका आंसर डी हो जाएगा। 105 डिग्री, 105 डिग्री आंसर आएगा। क्लियर है?
यहां कहता है कि इतना बराबर इतना, तो इसका आंसर सीधे तीन होता है। सर कैसे? देखो आप याद रखना, YOUTH में मैंने प्रॉपर ही आपको ये चीज सिखाई हुई है। देखो मेरे भाई, इस वैल्यू से कॉट स्क्वायर थीटा को कॉमन ले लोगे, जब कॉमन ले लोगे तो अब कॉट ले लिया तो अब बचा क्या, cot square theta plus one बराबर तीन के। और हम जानते हैं कि कॉट स्क्वायर थीटा को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं cosec square theta minus one, और ये cot square theta plus one तो इसे कहते हैं कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर तीन। अब ये कॉसेक इसमें गुणा हो जाएगा तो यानी कॉसेक की पावर फोर थीटा माइनस का कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर तीन। समझ गए ना? यानी जो इसकी वैल्यू होगी वही इसकी वैल्यू होगी। गंगाधरी शक्तिमान है, समझ गए? और कुन्ने में एक पॉइंट और लिख लेना, टेन की power four theta plus tan square theta बराबर पी, तो मेरे दोस्त सेक की power four theta minus sec square theta भी क्या होगा, पी होगा, पी होगा। समझ गए? डीआई आ गई। अब डीआई बच्चों के अंदर डीआई का मतलब डर है, जो कि नहीं होना चाहिए। पढ़ेंगे और समझेंगे। यहां दुनिया भर की बातें लिखी गई, दिए गए आंकड़े मोटरसाइकिल की कुल संख्या 2017 की शुरुआत छह महीनों में एक्स में हुई पंजीकरण को दिखाता है हजारों में। क्वेश्चन कहां बोल रहा है? अच्छा यहां बोल रहा है, दिए गए आंकड़े के आधार पे जनवरी से अप्रैल 2017 के दौरान मोटरसाइकिल के अलावा बाकी गाड़ियों के पंजीकरण की संख्या क्या है? बाकी गाड़ियों के पंजीकरण की संख्या क्या है? ठीक है, जनवरी से अप्रैल की बात कर रहा है। दया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा क्या करना है। एक बार क्वेश्चन को फिर से सही से पढ़ते हैं। The given data shows the registration of bike and total vehicles. अच्छा, पहले रजिस्ट्रेशन ऑफ बाइक, बाइक है and total vehicles in thousand for six month in 2017 in a city X. ठीक है, इन द चार्ट, अच्छा चार्ट के बारे में, the first number represent bikes, जो पहला नंबर है वो बाइक्स के बारे में, and second number represent total vehicles. Okay, ये जो पहला वाला बाइक के बारे में और ये टोटल व्हीकल्स के बारे में, based on the given data, इसी डेटा पर based from January to April the increase in the registration of vehicles other than the bike, other than the bike. अब ये क्वेश्चन आसान हो गया। देखो अप्रैल महीने की बात हो रही है, अप्रैल में यहां 20 से 35 यानी 15 इंक्रीज हो रहा है, और जनवरी के महीने की बात हो रही है तो यहां 6 इंक्रीज हो रहा है, तो ओवरऑल कितना, तो 6 से 15 इंक्रीज हो रहा है यानी 9, और सब कुछ हजार में है तो 9000 आंसर आएगा। सर 9000 तो हमको दिख ही नहीं रहा, लेकिन मेरे दोस्त आंसर 9000 होगा। एक बार मैं रिपीट करके समझाता हूं और जूम करके भी समझाता हूं। देखो पहले समझना, मैं पूरी बात को समझाऊंगा मोहब्बत से, डरना बिल्कुल मना है। देखो अब डेटा आपको बढ़िया सुंदर नजर आ रहा होगा, समझो। हमको यहां जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून का डेटा दिया गया है। पहला वाला बाइक का दिया गया, दूसरा टोटल का, यानी बाइक का रजिस्ट्रेशन और यहां टोटल रजिस्ट्रेशन दिया है। ऐसे ही सब में। अब जब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो यहां वाली लाइन पढ़ो, कहता है दिए गए आंकड़े के आधार पर जनवरी से अप्रैल 2017 दौरान मोटरसाइकिल के अलावा बाकी गाड़ियों के पंजीकरण की संख्या में बढ़ी, इतने से बढ़ी, इतने से बढ़ी। जब इतने से बढ़ी बोला तो हम जनवरी में आए, टोटल 27 था, मतलब 27,000 व्हीकल्स का रजिस्ट्रेशन, जिसमें 21,000 बाइक, यानी 6,000 इंक्रीमेंट हुआ। और सीधे हम अप्रैल में पहुंच गए। अप्रैल में टोटल 35,000 का रजिस्ट्रेशन, जिसमें 20,000 का बाइक थी। तो देखा जाए अप्रैल 20 से 35 तो 15,000, और हिन गए तो 6, तो यहां 6,000 वहां 15,000, तो कितना बढ़ गया, 6 से 15 यानी 9,000 बढ़ गया। कितना बढ़ गया, 9,000 बढ़ गया। बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है, according to the paper point of view. ये क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों बच्चा बच्चा जानता है कि इफ यदि a plus b plus c is equal to अगर जीरो होता है तो a cube plus b cube plus c cube बराबर 3 टाइम्स ए बी सी होता है। और गौर से देखो मेरे दोस्त, यहां इसने स्क्वायर बोल दिया है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, यानी nine A square B square C square answer हो जाएगा। YOUTH 2024 तो पढ़ा ही होगा मुझसे, ठीक है। याद रहे, एक किताब को बेस बनाओ, बाकी जगह दुनिया भर की प्रैक्टिस करो।
यहां कहता है एक क्लास में 25 लड़कियों की लंबाई का माध्य 150 है, उसी क्लास में 35 लड़कियों का इतना है, क्लास में सभी 60 लड़कियों की ऊंचाई का संयुक्त। तो यहां पर बड़ा बेसिक वे में कर लो। पहले बॉयज का बोला गया है 25 बॉयज है और उनका जो माध्य है वो 150 है। फिर उसी क्लास में 35 गर्ल्स हैं और उनका जो माध्य है 145, टोटल 60 छात्र हो गए ना। या तो ईमानदार बनो, 150 गुणे 25 प्लस 145 गुणे 35 divide by 60, then you get right answer. या निंजा टेक्निक, इनमें से छोटा कौन है 145, इसको ऐसे ले लो। इससे ये कितना ज्यादा है, 5 ज्यादा, एक का 5, तो 5 का कितना, मतलब 25 का कितना, 125 एक्स्ट्रा हो गया। अब ये 125 जो एक्स्ट्रा है ना, ये कद्दू कटेगा, सबको बटेगा, यानी यहां 60 से भाग दोगे, बोलो हाँ, 25 35, 60 से ये 2 पॉइंट समथिंग में जाएगा। अब वो मैंने 1 लिख दिया, 2 पॉइंट समथिंग, तो 147 आंसर आ जाएगा, 48 कहीं दिया ही नहीं है, मुद्दा ही खत्म। 147 is the right answer of this one. कैसा लगा? सभी मुस्कुराना और बोलना हाँ कि सर हमें क्लियर हुआ। 12 के बाद 13 नंबर नहीं आया, अब आया मेरे दोस्त, इन तो हैप्पी बर्थडे हो गया क्योंकि ये जीरो हो गया। अरे 15 और ये गया 15। अब यहां 38 में 46 घटाओगे तो कहीं ना कहीं माइनस आठ आएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी 25 प्लस 8 35 हो जाएगा, यानी 13 का आंसर 35 आएगा, 35। किसी घनाभ की तीन सतहों का क्षेत्रफल इतना है, घनाभ का आयतन क्या होता है, तो अच्छे से याद कर लो। हमें एक्चुअल में सतहों का क्षेत्रफल दिया जाता है, तो ये जो A1 होता है वो L इंटू बी होगा, A2 जो होता है वो B इंटू एच होता है, और A3 जो होता है वो H इंटू एल होता है। अगर हम तीनों का गुणा करें तो A1, A2, A3 का गुणा हो गया। बहुत अच्छा मेंसुरेशन YOUTH में दिया है मेरे भाई, टाइप वाइज सीखने को मिलता है। यहां गुणा करोगे तो ये हो जाएगा L square B square H square. बोलो हाँ, स्क्वायर रूट ले लो, अंडर रूट A1 A2 और A3 बराबर ये एल बी एच हो गया। बोलो हाँ, बस। तो ये समझो इसी को तो समाज आयतन के नाम से जानता है, तो ये तो मैंने प्रूव कर दिया। तो आपको कह रहा घनाभ का आयतन क्या होगा, तो जो ये क्षेत्रफल क्षेत्रफल दिए ना उनको अंदर ले आओ, 20 32 40 को, तो इसका 2 इसमें दे देना और इसमें तो 20 बाहर आएगा, 64 का 8 आ जाएगा, 160 आंसर हो जाएगा। 160 metre cube is the right answer. ठोको लाइक, बोलो हाँ।
छोटी छोटी बातों को गंभीरता से लेना। आगे बढ़ेंगे, कहता है निम्नलिखित में से एक न्यूनक भिन्न क्या है। अब देखो न्यूनक भिन्न तो आपको मालूम ही नहीं होगा, पर जब हम इंग्लिश में पढ़ते हैं तो रिड्यूसिबल बोला है। रिड्यूसिबल मतलब रिड्यूस करना, रिड्यूस मतलब कम में लाना, ठीक है। अब बताओ इनमें से कौन सी भिन्न रिड्यूसिबल दिख रही है आपको? देखो इक्यानवे पंद्रह नहीं, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है, कुछ नहीं कट रहा है। ये प्राइम दोनों है, कट नहीं रहा। 79 प्राइम है, नहीं कटेगा, तो फिर ये कटेगा। अब ये किससे कटेगा? एक तो हमारा क्या, ये तो कौन से नहीं कट रहा, उसी को टिक मार दिया मैंने, देख रहे हो, देख रहे हो, एक सौ पांच बटा एक सौ बारह, इसी को मैंने घोषित कर दिया क्या, तो कटेगा। ये सात से कटता है, सात गुणे पंद्रह ऐसे और सोलह सत्ते एक सौ बारह हो गया ना मेरे भाई, ठीक है। तो ये कट रहा है ना, तो यही हमारा रिड्यूसिबल फ्रैक्शन हो जाएगा। क्लियर? ये सब देखना पड़ता है, थोड़ा पेशेंस भी रखना पड़ता है। दूध पानी के एक मिश्रण का दो बटा तीन भाग दूध है, मिश्रण की कुल मात्रा 21 लीटर है, इसमें 4 लीटर पानी। मिश्रण एलिगेशन किसका पढ़ो? नवीन अंगणित का। मजा मजा, दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा, समझो, मतलब आर एस अग्रवाल वाला। दूध पानी के एक मिश्रण का दो बटा तीन भाग दूध है, तो देखो टोटल मिक्सचर तीन है, क्योंकि जो इसके नीचे वही मिक्सचर तीन है, और इसमें दो बटा तीन भाग दूध है, यानी मिल्क दो है, तो बचा हुआ पोर्शन एक वाटर हो जाएगा, टू इज टू वन समझो। कह रहा मिश्रण की कुल मात्रा इक्कीस है, यानी ये तीन की वैल्यू ही इक्कीस है। यदि इसमें चार लीटर पानी मिलाया जाए तो दूध का प्रतिशत क्या होगा? तो मेरे भाई तीन बराबर इक्कीस के तो एक बराबर सात के, यानी दूध चौदह है, वाटर सात है, और कह रहा चार लीटर पानी झोंक दिया, यानी दूध अब वाटर ग्यारह हो गया और दूध चौदह हो गया, और हमसे कह रहा दूध का प्रतिशत ये चौदह और टोटल तो अब पच्चीस हो गया ना, गुणे सौ। तो फिर से मोदी जी को याद कर लो, चौदह चौकू छप्पन होता है, छप्पन परसेंटेज क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? छप्पन परसेंटेज दूध हो जाएगा, दूध, यही इसका आंसर हो जाएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए सोलह के बाद सत्रह नंबर, अरे मैया ये क्या है? सत्रह नंबर कट्टा पिट्टी करना होगा क्योंकि ऐसा क्वेश्चन दिख रहा है।
मेरे प्यारे देशवासियों ध्यान देना, क्या ध्यान देना? अच्छा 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 अच्छा, देखो अगर मैं इन दोनों को देखता हूं मेरे भाई तो एक ऐसे आएगा आठ छह चौदह हो जाएगा, तीन दो पांच एक छह माइनस का छह सौ इकतालीस हो जाएगा। इसको देखता हूं तो पांच सौ इक्कीस ये प्लस का हो जाएगा, इसको देखता हूं तो एक सौ इक्कीस ये भी प्लस का हो जाएगा, यानी आठ पांच तेरह एक चौदह, चौदह सौ तिरसठ हो जाएगा। बोलो हां, बोलो हां, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, बस ये देखना है। तो बस खेल जाओ, तीन में से एक गया दो आया, छह में से चार गया दो आया, आठ सौ बाईस आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आठ सौ बाईस आएगा। थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है ना अपने को मेरे दोस्त। यूपी कांस्टेबल जो अभी लेटेस्ट हुआ है ना, इसी पैटर्न की उसमें डीआई पूछी गई है, ये याद रखना, इसी पैटर्न की डीआई पूछी। और यहां पर आपको बड़े प्यार से करना होगा, ठीक है, इस डीआई को समझे कि नहीं समझे। चलिए पढ़ते हैं डीआई को। इस डीआई को टू स्टार हम लगा दे रहे हैं क्योंकि आप में से बहुत से बच्चे इसको अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये मैं बता दे रहा हूं, जैसे आप लोगों का ALP है, यूपीएसआई कांस्टेबल के दसों सेट का सोल्यूशन मैंने TELEGRAM में डाल रखा है, पीडीएफ को डाउनलोड करना, फाइल्स में जाना, सही से सर्च करना, दसों सेट का मिल जाएगा, ठीक है। उसको जरूर पढ़ना, बहुत बेनिफिट होगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जब ALP को उस टाइम में सेट करा भी रहा था है अगस्त में, तो कहीं ना कहीं उससे भी क्वेश्चन आ रहा था, इसलिए जरूर पढ़ना। नीचे दी गई तालिका में क्लास टेंथ अनुभाग ए और बी के मध्यावधि और सतत परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या। यहां कहता है अनुभाग ए में छात्रों का प्रतिशत क्या है, समझ में आया नहीं? बस चाहिए the percentage of student in the section A. अच्छा सेक्शन ए, और यहां पर सेक्शन ए और बी दोनों है, कुछ नहीं करना है इसमें।
ये सेक्शन ए का डेटा है, इसको जोड़ लो और टोटल डेटा से भाग दे दो, तब सेक्शन ए का परसेंटेज आ जाएगा, वही हमसे चाहता है। जोड़ते हैं मेरे दोस्त, छह मतलब चौसठ छह सत्तर और अट्ठाईस चौदह बयालीस सत्तर बयालीस एक सौ बारह, यानी इसका जो समेशन है वो एक सौ बारह हो गया, तो नीचे भी एक सौ बारह। अब सेक्शन बी का जोड़ लो मेरे दोस्त, सेक्शन बी का जोड़ोगे तो ये तो चालीस हो गया और ये हमारा सिक्सटी सेवन हो गया, यानी वन जीरो सेवन हो गया, और इंटू हंड्रेड कर लेना बस। तो चलो आप तो जानते हो मैं ईमानदारी से भाग देता हूं, ग्यारह दो डबल जीरो ऐसे इसको जोड़ दिया तो ये दो सौ उन्नीस हो गया। ऑप्शंस में देखो सभी के इक्यावन है, तो मेरे भाई इक्यावन तो आना ही आना है, पर मैं पहले तो पांच ही का पढ़ूंगा। नौ पना पैंतालीस चार हासिल, इक्कीस पंजा एक सौ पांच और चार एक सौ नौ होता है, पांच ऐसे, ग्यारह में से नौ गया, दो आया, बाकी मुद्दा खत्म हो गया, समझ गए ना, बाकी मुद्दा आगे का खत्म भी हो गया। फिर यहां जीरो लिया तो एक ही बार में जाएगा, दो सौ उन्नीस ऐसे आएगा, घटाओगे तो इकतीस आएगा, यहां दशमलव आएगा तो यहां एक जीरो, दो सौ उन्नीस ही बार में, मतलब इक्यावन पॉइंट एक और उसके बाद समथिंग समथिंग चलेगा, तो दशमलव की एक डिजिट चाहिए हमको, तो हम यही आंसर घोषित कर देंगे, भले आगे कुछ भी हो, क्योंकि कह रहा है एक ही डिजिट तक बताओ, तो हम यहीं तक जाएंगे मेरे दोस्त। समझ में आया कि नहीं आया बोलो, ठीक है। किसी त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजाएं तीन और चार, इस त्रिभुज के परिवृत्त का क्षेत्रफल। ये क्वेश्चन भी यूपी कांस्टेबल में आया है, मैं इसीलिए कह रहा हूं जरूर पढ़ना मेरे भाई। अब मैं इसलिए लेटेस्ट पे बहुत फोकस कर रहा हूं, सीजीएल भी सेट इसीलिए कराया हूं, ठीक है, बहुत इसीलिए लेटेस्ट पे फोकस कर रहा हूं, मुझे दिखे किस एग्जाम का क्वेश्चन आ रहा है इस वक्त। किसी त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजा तीन और चार है, सेम क्वेश्चन आया। इस त्रिभुज के परिवृत्त तो हम जानते हैं ये परिवृत्त पांच हो जाएगा, मतलब ये ट्रिपलेट्स तीन चार पांच। अगर हमें रेडियस ऑफ इन सर्कल अंतःवृत्त की त्रिज्या चाहिए तो P plus B minus H by two होता है, और अगर रेडियस ऑफ सरकम सर्कल चाहिए यानी परिवृत्त की त्रिज्या हाइपोटेनस बाई टू होता है, पांच बटा दो ढाई हो जाएगा, बोलो हाँ। तो परिवृत्त की त्रिज्या यानी मेरे दोस्त पाई आर स्क्वायर, ढाई का स्क्वायर समझ लो घोड़ा ढाई कदम चलता है, 6.25 पाई आंसर हो जाएगा। बोलो जरा मुस्कुरा के, 6.25 पाई हो जाएगा। चलिए सीखेंगे।
मगर प्यार से। ये क्वेश्चन आ गया फाइव स्टार। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को मैंने अलग से एक स्पेशल वीडियो बना रखा है, TELEGRAM में पड़ा भी है, यूट्यूब में भी सर्च करना, YOUTH में लगातार पांच सात क्वेश्चन एक साथ कराए थे। हो सकता है कि अभी ये मैं क्वेश्चन समझाऊं तो ना समझ में आए, और कई किताबों के जो सेट लॉन्च है मार्केट में उसमें इस क्वेश्चन को स्किप भी किया गया है क्योंकि ये जहरीला क्वेश्चन है। समझो, शरण और मयूख एक साथ मिलकर किसी कार्य को 18 दिन में समाप्त कर लेते। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पहली बार समझोगे तो आएगा ही नहीं समझ में। शरण और मयूख किसी काम को 18 दिन में निपटा देते हैं, परंतु मयूख इसी कार्य को अकेले करता और एक तिहाई कार्य पूरा करके छोड़ देता है। इसके बाद शरण इसी कार्य को करता है और इस प्रकार दोनों मिलकर कार्य को 40 दिन में कर लेते हैं और मयूख शरण से ज्यादा तेजी से कार्य करता है, बस, और कुछ भी नहीं दिया गया। और मेरे दोस्त, इसको अगर मैं जनरल प्रोसेस से करूंगा तो ये मुझे डस लेगा। मैंने जो स्पेशल वीडियो इसमें 20-25 मिनट का बनाया हुआ है तो उसमें कई बार वैल्यू को बताया है। जैसे ये 18 का मल्टीपल वैल्यू है तो अपने मन से लेट कर लो, 18 के मल्टीपल में 90 या 180 टोटल वर्क लेट कर लो। तो हमने लेट किया टोटल वर्क, यही सारा खेल इसी से है, वरना जनरल तो डेढ़ पेज का सॉल्यूशन है। तो टोटल वर्क हमने लेट कर लिया 90, क्या 90 टोटल वर्क लेट कर लिया। अच्छा, मैं ये क्या करूंगा, जब ये वीडियो यूट्यूब में डालूंगा तो कमेंट में जो इसका स्पेशल वीडियो है उसको पिन कर दूंगा, कहीं भटकने की जरूरत नहीं होगी। कमेंट में जाना, पहला ही वीडियो मिल जाएगा, ये याद रखना, ठीक है, जो इसका स्पेशल है। हाँ, एक में समझ में आना नहीं वैसे भी। तो टोटल वर्क 90। अब क्वेश्चन को हम करते हैं, परंतु मयूख इसी कार को अकेले करता और एक तिहाई कार को पूरा करके छोड़ देता है। तो हमने जो इलेक्ट किया एक बटा तीन कार किया मयूख ने, यानी 30 कार किसने किया, मयूख ने छोड़ दिया। तो बचा कार कितना, 60। कौन करेगा, शरण करेगा। फिर इसके बाद भी खेला है, इसके बाद शरण कार को पूरा करता है, इस प्रकार कार 40 दिन में, यानी टोटल कार हमें 40 दिन में निपटवाना है। मयूख शरण से ज्यादा तेज है, यानी इसकी क्षमता इससे अधिक है। अब यहां देखो, अगर मैं दोनों की क्षमता वन वन लूं, टू टू लूं, मान लो हमने इसकी भी टू ले ली, इसकी भी टू ले ली, तो टू से भाग दोगे तो ये 30 बार में, टू से 15 बार में नहीं, क्योंकि मयूख की क्षमता ज्यादा है।
मयूख की क्षमता ज्यादा है, तो देखो इसकी क्षमता हमने दो डिसाइड की तो इसमें भाग दिया तो तीस आया, और इसकी क्षमता तीन डिसाइड की तो इसमें भाग दिया दस आया, फिट हो गया ना। बस ये जो ये अभी क्षमता लिया है ना, बस यही से मैटर आएगा, आपको समझ में नहीं आएगा तीन और दो कैसे लिया। अगर हम दो दो लेते तो पैंतालीस आता, लेकिन हमें मयूख का ज्यादा लेना तो दो से ज्यादा तीन लिया तो तीन से भाग दिया दस आया, यहां तीस। अब क्वेश्चन हो गया। तो कहता है मयूख शरण ज्यादा, तो शरण अकेले कितने दिन में कर लेगा? शरण की क्षमता दो है, काम कराना है नब्बे, नब्बे बटा दो पैंतालीस। तो दोस्तों इसका आंसर पैंतालीस आएगा। और समझ गए, जब मैं इस वीडियो को सेपरेट यूट्यूब में डाल रहा हूं तो वहां पिन करूंगा, ठीक है, बाकी सर्च कर लेना, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत आया है, इसको ध्यान रखना। मेरी वर्तमान आयु का तीन बटा पांचवां उतना ही है जितना मेरे चचेरे भाई में से एक की आयु का पांच बटा छठा हिस्सा है। आसान, मेरी आयु ए है, मेरी आयु का तीन बटा पांच उतना ही है जितना मेरे चचेरे भाई का पांच बटा छठा हिस्सा, ये बराबर हो गया। देख रहे हो पहले इनकी आयु का रेशियो ले लो, तो ए अपॉन बी ऐसे पांच गुणे पांच पच्चीस और छत्तीस अठारह हो गया, यानी पच्चीस और अठारह हो गया। अब कहानी अलग है। मेरी दस साल पहले की आयु उनकी आज से चार साल बाद की आयु की होगी। अब ये प्रेजेंट में है, आज मैं पच्चीस एक्स का हूं और वो अठारह एक्स का है। मेरी दस साल पहले, तो दस साल पहले मैं कितने का होऊंगा? मैं पच्चीस एक्स माइनस दस का होऊंगा, और उसकी चार साल बाद यानी अठारह एक्स प्लस चार के बराबर होगा। यानी ये जो वैल्यू है मेरे दोस्त दया, इसके बराबर है। बस यहीं से एक्स निकाल लो, अठारह चौदह यानी एक्स बराबर दो आ जाएगा। अठारह पच्चीस में सात नहीं ज्यादा आएगा, पच्चीस सात दो ही आएगा। तो कह रहा भैया मेरी वर्तमान आयु कितनी है, आपको मालूम नहीं, मैं पचास साल का हो गया। एक्स बराबर दो तो पच्चीस दूना पचास साल, तो मेरी वर्तमान आयु दोस्त पचास साल है। कहीं से लगता है? नहीं लगता होगा, मैं हूं और ज्यादा का ही होगा। नीचे दी गई संख्याओं में से कौन सी परिमेय संख्या नहीं है? परिमेय संख्या नहीं है, समझ गए, यानी रेशनल नंबर नहीं है, इरेशनल नंबर है। तो मेरे दोस्त इससे बाहर आठ आ जाएगा, इससे दो आ जाएगा, लेकिन ये टू रूट टू रहेगा, इससे चार, यानी D is the right answer.
और अंतिम क्वेश्चन, साढ़े सात सौ की निवेशित राशि तीन महीने का ब्याज इतना है, साधारण ब्याज सिंपल कर दो मेरे भाई, formula S I is equal to P R T by hundred से, बिल्कुल बेसिक से कर दो। क्या अठारह रुपए का ब्याज मिलता है, प्रिंसिपल साढ़े सात सौ है, तीन महीना तो तीन बटा बारह, क्योंकि टाइम ईयरली होता है, रेट हमें चाहिए आर बाई सौ, पचास से दो बार, पचास से ये पंद्रह बार, पचास से दो बार और पचास से ये पंद्रह बार, बोलो हाँ। तीन से ये छह बार, तीन से ये छह बार और तीन से ये पांच बार, तीन से ये दो बार, अब तो कुछ कट नहीं रहा, पॉइंट में आएगा। चौबीस दूना अड़तालीस बटा पांच, यानी आर बराबर nine point six percent rate of interest आ जाएगा। अब इस क्वेश्चन में पेशेंस रखना है, काटने पीटने में गलती होगी, बोलो हाँ। दोस्तों उम्मीद है आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत कम समय में इसको निपटाया गया है। तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हर चीज सीखते रहिए, TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद।